हेलो दोस्तों, maths के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज के इस maths के इस वीडियो में simple interest चैप्टर पे एक प्रॉब्लम सॉल्व करना सीखेंगे। आप वीडियो को पूरा देखें और वीडियो जैसी भी लगती हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए सबसे पहले आप देखो कि क्या-क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है। इस क्वेश्चन में बताया गया है कि जो simple interest जो है वो सर्टेन सम का सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव है और इस क्वेश्चन में आपको रेट एंड टाइम दोनों को फाइंड आउट करना है, जबकि ये दोनों आपस में क्या है, इक्वल हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा कि जैसा कि बताया गया है कि जो simple interest जो है वह सम का क्या है, सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव है। और याद देखिएगा इसी सम को हम प्रिंसिपल भी कहते हैं। तो चूँकि प्रिंसिपल तो पता नहीं है तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, प्रिंसिपल को एज ए एक्स मान लेंगे और इसमें हम सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट जो होगा वो sixteen x upon twenty five आपको ये मिल जाएगा। तो आपने ये देखा कि simple interest क्या है, sixteen x upon twenty five है। अब इसको हम लोग क्लीन कर देते हैं इसको। अब आपने ये देखा होगा कि जब simple interest निकालते हैं तो फार्मूला क्या यूज करते हैं, simple interest इक्वल टू होता है बेटा P into R into T upon hundred, ये होता है। और simple interest आपने देखा था जब आपने निकाला था तो वो आपने लिखा था sixteen x upon twenty five. Principal को आपने एक्स माना हुआ था तो इसको आप एक्स ऐसे रख दीजिए। और जैसा कि क्वेश्चन में बताया गया था कि रेट एंड टाइम दोनों आपस में इक्वल हैं, तो रेट की जगह आर ही रहने दे रहे हैं और टी को भी हम आर कर दे रहे हैं क्योंकि रेट एंड टाइम दोनों इक्वल हैं, तो हमने टी को रिप्लेस करके हमने आर लिख दिया है अपान हंड्रेड। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि इसको थोड़ा सा हम लोग इवेल्युएट करते हैं। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं यहाँ पे एक लाइन खींच दे रहा हूँ मैं, ताकि आपको कैलकुलेशन में बता दूँ मैं। लेफ्ट साइड में आपका sixteen x upon twenty five आपका रहेगा जैसा कि लिखा हुआ है, और यहाँ देखिए राइट साइड में एक्स और देखो ये आर आपका दो बार आया हुआ है, क्लियर। तो इसको आप इन टू are square लिख लीजिए अपॉन हंड्रेड कर लीजिए। अब थोड़ा सा जगह बनाने के लिए इस हिस्से को मैं क्लीन कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब यहाँ देखो आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो तो आपको क्या मिलेगा, sixteen x into hundred Is equal to twenty five into x into R square. अब आप एक काम करें, आर स्क्वायर को राइट साइड में रखें और इन दोनों रिजल्टों को जब आप रिप्लेस करोगे लेफ्ट साइड में तो ये डिनोमिनेटर के प्लेस पे चले जाएंगे क्योंकि ये मल्टीप्लिकेशन से कनेक्टेड हैं। तो sixteen x into hundred upon twenty five into x. अब यहाँ पे देखो यह एक्स यह एक्स कैंसिल हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव जो है इसको कैंसिल कर देगा फोर टाइम्स में। तो अब यहाँ पे देखो न्यूमरेटर में आपका क्या है, सिक्सटीन इंटू फोर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो सिक्सटीन इंटू फोर क्या होता है, सिक्सटी फोर होता है। तो लेफ्ट साइड में हम लोग सिक्सटी फोर हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। और इसी सिक्सटी फोर को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एट का स्क्वायर। अब ज़रा दोनों साइडों को ऑब्जर्व करिएगा, लेफ्ट साइड को और राइट साइड को। आप देख सकते हो कि दोनों का पावर यहाँ पे सेम है, बीच में इक्वल का साइन है। तो यहाँ पे जो कैपिटल आर जो होगा वह एट के इक्वल हो जाएगा, यानी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा वो एट परसेंटेज होगा और टाइम भी क्या होगा वो एट ईयर्स का होगा। तो आपको ये वीडियो जैसी भी लगी हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।